हेलो एवरीवन, कैसे हैं सब? I hope सब लोग बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम सीखेंगे मैक्रोनी मैक्रोनी या pasta kaise banate hain। सो लेट्स स्टार्ट. चलो चलते हैं अपने किचन में, बनाते हैं गर्मा गर्म मैक्रोनी। ये देखिए मैंने पानी बॉईल करने के लिए पहले से ही रख दिया था, सो पानी में बॉयल आ चुका है। अब मैंने ये एक कप लिया है मैक्रोनी, इसको मैंने अब पानी में उबलने डाल दिया है। ये थोड़ा सा नमक लिया है और थोड़ा सा ऑयल लेंगे, इसमें डाल देंगे। ये इसलिए डालते हैं क्योंकि मैक्रोनी आपस में चिपके ना जिससे। और ये वेजेज लिए हैं मैंने, शिमला मिर्ची, टमाटर, अदरक, प्याज और गाजर। इनको बारीकी से चॉप कर लेंगे। क्योंकि अभी मौसम चल रहा सर्दियों का, तो अच्छे से वेजेज डाल के बनाओ तो अच्छा लगता है। ये देखिए मैंने सारी सब्जियां चॉप कर ली हैं। ये सारी, सारे वेजिटेबल मैंने चॉप करके रख लिए हुए। आपके पास जितनी भी सब्जियां डालना चाहें डाल सकते हैं। मैंने ये शिमला मिर्ची, गाजर, टमाटर और प्याज, अदरक और ये लहसुन, लहसुन छीलना बाकी रह गया था तो अब लहसुन को मैं फटाफट से छील लेती हूँ, क्योंकि बिना लहसुन के मैक्रोनी या पास्ता में वो इतना टेस्ट नहीं आता जब तक लहसुन नहीं डालेंगे। तो थोड़ा सा दो ये लिए हैं मैंने, आठ से दस कली ली हैं लहसुन की। इनको अच्छे से पील अप कर लेंगे। पील अप करने के बाद अच्छे से ये मैंने काट लिया है बारीक से। अब ये देखिए मैं चेक कर रही हूँ मैक्रोनी, मैक्रोनी ऑलमोस्ट शायद पक चुकी है। इसको ऐसे एक बार चेक कर लूँगी चाकू से, अगर ये कट जा रही है तो आसानी से, हाँ कट जा रही है, इसका मतलब अब ये परफेक्ट है, हमारी बॉईल हो चुकी है मैक्रोनी। ये मैक्रोनी को अब मैं स्टेनर से छान लूँगी। ये देखिए मैंने स्टेनर लिया है, इससे क्या करूँगी अब मैं इसको छान लूँगी। तब तक साइड से इसको रख दूँगी, तब तक थोड़ी सी ठंडी हो जाएगी। अब ये इसकी भाप निकल जाएगी, थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा। इधर मैंने ये कढ़ाई रख दी है गैस पर। अब थोड़ा हल्की कढ़ाई गर्म हो जाए, इसके बाद मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा बटर डालूँगी, क्योंकि बटर से जो मैक्रोनी या पास्ता बनता है उसमें टेस्ट और फ्लेवर दोनों ही अलग आता है। थोड़ा सा क्रीमी टेस्ट टेस्ट आता है, अच्छा लगता है खाने में, टेस्ट अच्छा लगता है। ये थोड़ा सा मैंने बटर लिया था, इसको अच्छे से मेल्ट हो जाने देंगे। मेल्ट हो जाए इसके बाद इसमें जीरा वगैरह डालेंगे। और ये थोड़ा सा ऑयल लिया था मैंने, ये भी डाल दिया है, इसी में ऐड कर दिया है। ये देखिए मैंने प्याज और टमाटर और जीरा ये डाल के सौटे कर लिया है। अब ये जो बाकी बची वेजेज हैं बचे थे, ये गाजर और शिमला मिर्च, ये भी मैंने अब ऐड कर दिए हैं। इनको अच्छे से थोड़ा भूनेंगे, पहले सौटे करेंगे, इसके बाद इसमें क्या करेंगे, मसाले ऐड करेंगे। सो ये मैंने मिर लिया था मिर्ची, नमक, भुना हुआ जीरा, थोड़ा सा भुना हुआ धनिया, ये लिया था। अब इसको डाल दिया है, इसको अच्छे से सौटे करेंगे। इससे क्या होगा, ये सारे जो वेजेज मैंने डाली हैं अच्छे से सौटे हो जाएँगे। थोड़ी देर के लिए ढक देंगे, ढक के पकाएँगे इनको। तो इससे क्या है, भाप में जल्दी स्टीम हो जाएँगी वेजेज। ये देखिए सारी सब्जियाँ अच्छे से सौटे हो चुकी हैं। ये देखिए सब मैं इससे करछी की मदद से देख रही हूँ तो सब मतलब मैश हो रही हैं। इसका मतलब ये सारी वेजेज हैं वो पक चुकी हैं, अच्छे से पक गई हैं। अब इसमें मैं थोड़ा सा सॉस डालूँगी। ये मैंने लिया है green chilli sauce. Green chilli sauce को ऐड करूँगी, अच्छे से इसको मिक्स कर दूँगी। मिक्स कर दिया है अभी मैंने ग्रीन चिली सॉस। अब मैं क्या करूँगी, जो मैंने स्टीम करके रखा था ये मैक्रोनी, अब इसको ऐड करूँगी, अच्छे से डाल दिया है। अब इसको अच्छे से मिक्स करूँगी, अच्छे से मिलाएंगे। ये देखिए इसको क्या है कि आराम आराम से मिलाइए। और आपके पास जो भी सॉस हो, आप टोमेटो केचप डालना चाहें, मैक्रोनी पास्ता मसाला डालना चाहें, कुछ भी डालना चाहें डाल सकते हैं, वो आपकी मर्ज़ी है, जैसा भी आप खाना चाहें। ये देखिए हमारी अब प्लेट रेडी होने लगी है खाने के लिए, आ जाइए। ये देखिए मैंने प्लेट रेडी कर दी है। सो दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you watching.